हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Tatkal education पे। दोस्तों उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे, आपकी तैयारी भी काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से चल रही होगी। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए reasoning के कुछ अति महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में इस वीडियो में बताएंगे, जो सभी परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न होने वाले हैं। आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इस टाइप के प्रश्न हमेशा पेपर में देखने को मिलेंगे। दोस्तों ये पार्ट नंबर कौन सा है, पंचानवे है। आप पार्ट नंबर चौरानवे नहीं देखें तो आप वीडियो सेक्शन में जाके देख सकते हैं। दोस्तों इन सारे प्रश्न का पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, जो कि इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो चलिए दोस्तों पहला प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों पहला नंबर प्रश्न है, यहाँ पर देखिए दिए गए प्रश्न में संबंधित शब्द ज्ञात कीजिए। देखिए नीचे आपको क्या दिया, संबंधित एक शब्द दिया है, यानी पुस्तक जो है ना आपको लेखक से संबंधित है। ठीक उसी प्रकार से सिनेमा है ना, सिनेमा इस प्रश्नवाचक चिन्ह पर किससे से संबंधित होगा, इसी चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि कौन सा संबंधित होगा। ठीक, तो देखिए यहाँ पर क्या दिए, पुस्तक, पुस्तक जो है ना वो लेखक से संबंधित है। कौन सा पुस्तक जो है वो लेखक से संबंधित है। तो पुस्तक यानी पुस्तक जो है ना वो लेखक के द्वारा लिखा जाता है। पुस्तक जो है पुस्तक वो लेखक के द्वारा लिखा जाता है। ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर क्या देखेंगे, सिनेमा जो है ना सिनेमा वो किसके द्वारा रचा जाता है या लिखा जाता है। ठीक, तो किसके द्वारा, तो सिनेमा है, सिनेमा निर्देशक के द्वारा लिखा जाता है। सिनेमा कोई कहता ना कि सिनेमा, सिनेमा का निर्देशक कौन है, तो निर्देशक द्वारा लिखा जाता है। किसके द्वारा, निर्देशक द्वारा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, निर्देशक हो जाएगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा, निर्देशक हो जाएगा। ठीक ठीक निर्देशक। देखिए जो आपका पुस्तक है वो लेखक के द्वारा लिखा जाता है। ठीक उसी प्रकार से सिनेमा जो है ना सिनेमा वो निर्देशक के द्वारा रचा जाता है। यानी कौन सा हो जाएगा, देखेंगे कि आपको निर्देशक किस ऑप्शन में दिया हुआ है, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों दूसरा नंबर प्रश्न है, यहाँ पर देखिए यदि जी जी बराबर सात है, एक्सएल बराबर उनचास, तो एक्सेप्ट बराबर पूछा है कि क्या यानी कौन सा संख्या भरा जाएगा। देखिए यहाँ पर क्या दिए, यहाँ पर आपको दिया है, ध्यान से इसको देखेंगे कि ठीक इसको ध्यान के यानी इस प्रश्न को ध्यान से देखेंगे, जी बराबर क्या लिख रहे हैं, सात लिख रहे हैं, जी बराबर सात लिख रहा है। ठीक, एक्सएल बराबर क्या लिख रहा है, उनचास लिख रहा है। तो उसी प्रकार से आपसे पूछा है ना कि एक्सेप्ट बराबर क्या लिखेगा। ठीक, तो आपसे ध्यान से पीछे देखेंगे कि जी जो है ना जी वो किस प्रकार से सात लिखा है। ठीक, तो जी कितने पता है, देखिए जी, जी का मान कितना होगा, सात होगा, क्योंकि जी कितने पता है, सात पर, तो सात लिखा है। अब यहाँ पर देखिए ई, ई भी कितने पता है, पाँच पर, एक्स कितने पता है, एक्स कितने पता है, तो चौबीस पर, कितने पर, यहाँ पर चौबीस पता है। ई एक्स कितने पता है, चौबीस पता है। फिर आपको सी देखिएगा तो सी कितने पता है, यहाँ से चौबीस अच्छे तरीके से लिख देते हैं। कितने पता है, चौबीस पता है, हो गया। अब यहाँ पर देखिए सी, सी कितने पता है, तीन पर, ई कितने पता है, पाँच पर, और एल कितने पता है, बारह पर। ये किस प्रकार से उनचास लिखा है, तो देखिए जी आपको स्थानीय मान लिखा है, जी का मान कितना होता है, सात तो सात लिखा है। ई ये अभी क्या करेंगे, ई एक्सेल को लिख दिए, ठीक, क्या कि स्थानीय मान लिखे है सबको, सबको स्थानीय मान लिखने के बाद में क्या करते हैं, इसको जोड़ देते हैं। जब सबको जोड़ देंगे तो देख लेते हैं कि उनचास आ जा रहा है। तो देखिए बारह हो गया और चौबीस हो गया, कितना हो गया, बारह हो गया, चौबीस हो गया, पाँच तीन आठ हो गया। देखिए पाँच पाँच दस हो गया, यहाँ पर दस हो गया, दस के बाद में फिर कितना हो गया, चौबीस हो गया, फिर उसके बाद में कितना हो गया, बारह हो गया, फिर उसके बाद में कितना हो गया, तीन हो गया। देख लेते हैं, यानी छः कितना हो गया, यहाँ पर तीन दो पाँच चार नौ, कितना हो गया, नौ हो गया, तो यहाँ पर नौ रख लेंगे। फिर दो दो चार कितना हो गया, चार हो गया, यानी उनचास हज़ार है। कितना है, उनचास हज़ार है। यानी इसका मतलब क्या कर रहा है, यानी इसका मतलब है, इसके मतलब कि ये क्या कर रहा है, यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर आपको दिया हुआ है, यानी स्थानीय मान लिखकर जोड़ दे रहा है, तो बराबर में कितना आ जा रहा है, उनचास आ जा रहा है। कितना आ रहा है, उनचास। उसी प्रकार से उनचास हो गया, ठीक। उसी प्रकार से इन यानी क्या लिखा है, एक्सेप्ट को लिखेंगे, ठीक। तो देखिए एक्सेप्ट को क्या लिखेंगे, तो एक्सेप्ट दिया है, तो एक्सेप्ट में आपको ए दिया है, ठीक। उसी प्रकार से सी दिया है, एक्सेप्ट यानी ई दिया है और पी टी दिया है। तो देख लेंगे ए, ए कितने पता है, एक पर, सी कितने पता है, तीन पर, ई कितने पता है, तीन पर, और ई आपको कितने पता है, पाँच पर, पी कितने पता है, तो पी आपको कितने पता है, सोलह पर, कितने पर, सोलह पर, टी कितने पता है, बीस पर, ये बीस पर। अब क्या करेंगे, इस सबको हम जोड़ लेंगे, यानी एक्सेप्ट को जो जिस जोड़ लेंगे, क्या करेंगे, जोड़ लेते हैं। जब जोड़ लेंगे तो देखिए बीस हो गया इधर और सोलह चार बीस हो गया इधर, यानी बीस बीस चालीस हो गया। देख लीजिए यहाँ पर बीस हो गया, फिर सोलह चार बीस हो गया, यहाँ पर बीस हो गया, यानी सोलह और चार बीस हो गया, पाँच तीन आठ हो गया, कितना हो गया, आठ हो गया। यहाँ पर क्या करते हैं, ठीक, अब इसको क्या करते हैं, जोड़ लेते हैं। जब जोड़ लेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ हो गया। आठ के बाद में फिर दो दो चार कितना हो गया, अड़तालीस हो गया, कितना हो गया, अड़तालीस हो गया। यहाँ पर कितना गया, अड़तालीस। तो एक्सेप्ट को क्या लिखेगा, एक्सेप्ट को आपको अड़तालीस लिखेगा, क्या लिखेगा, अड़तालीस लिखेगा। तो अड़तालीस देखेंगे कि किस ऑप्शन में दिया हुआ है, यानी ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों तीसरा नंबर प्रश्न है, यहाँ पर दिए गए दिए गए विकल्पों में से भिन्न को चुनिए। देखिए यहाँ पर क्या दिए, चार ऑप्शन दिए है। चार ऑप्शन में ए में बढ़ई दिया है, दूसरा में अध्यापक दिया है, तीसरा में दर्जी दिया है और चौथा में सुनार दिया है। इस चारों ऑप्शन में से आपको भिन्न बताना है, यानी विषम बताना है कि तीन एक समान है, एक आपको भिन्न यानी अलग है, वही ऑप्शन बताना है कि कौन सा ऑप्शन जो है वो तीनों से अलग है। ठीक, तो देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, ध्यान से देखेंगे। अगर ऑप्शन को ध्यान से देखें तो ये बढ़ाई हो गया, क्या हो गया, ये बढ़ाई हो गया, ठीक, बढ़ाई हो गया। बढ़ाई के बाद में फिर क्या हो गया, ये अध्यापक हो गया, ये अध्यापक हो गया। फिर उसी प्रकार से ये दर्जी हो गया, ये सुनार हो गया, ठीक। ये ध्यान से देखने के बाद में इस ऑप्शन में आपको कुछ दिख रहा है, देखिए यहाँ पर दिख रहा है ये जो है वो बढ़ाई है, ये बढ़ाई है यानी काटने छाटने वाला, ठीक। दर्जी हो गया, ये भी काटने सिलने वाला हो गया। सुनार हो गया, ये भी ठोक यानी काटने ठोकने वाला हो गया। लेकिन अध्यापक हैं जो क्या है, पढ़ाते हैं, अध्यापक क्या है, पढ़ाते हैं। तो आपसे पूछा क्या है, आपसे पूछा है कि भिन्न को चुनना है, इस चार ऑप्शन में से भिन्न बताना है कि कौन सा भिन्न है। तो देखिए यहाँ पर बढ़ई, दर्जी, सुनार ये सभी कारीगर के श्रेणी में आते हैं, कारीगर या काट लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, दर्जी हो गया, ये सुनार हो गया, और यहाँ से ठीक ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर क्या लिख देते हैं, यानी कारीगर के श्रेणी में आते हैं। उसी प्रकार से देखिए लिख देते हैं यहाँ पर कारीगर, कारी, ठीक, कारीगर, ठीक, कारीगर की या कारीगर के श्रेणी, कारीगर के श्रेणी में, श्रेणी में आती हैं, श्रेणी में आती हैं, यहाँ पर आती हैं, ठीक। देखिए श्रेणी में आती हैं। देखिए बढ़ई हो गया आपका, दर्जी हो गया और सुनार हो गया, ये तीनों क्या है, ये तीनों कारीगर यानी कारीगर एक है, कारीगर के श्रेणी में आते हैं, ठीक। तीनों क्या हो गया, कारीगर के श्रेणी में आते हैं। लेकिन अध्यापक क्या हो गया, अध्यापक, अध्यापक जो है ना, अध्यापक सभी से अलग हो जाएगा, क्योंकि अध्यापक पढ़ाई यानी अध्यापक जो आपको अलग हो गया, अध्यापक आपको काटने छाटने के यानी कारीगर में आते हैं नहीं आते हैं, ये आपको पढ़ाने में आ जाता है। तो कौन सा हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा आपका भिन्न हो जाएगा, तो यानी ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों चार नंबर प्रश्न है, यहाँ पर देखिए कथन, ठीक, कथन दिया है कि कुछ बतख पंछी हैं, ठीक, उसी प्रकार से कुछ पंछी गाय हैं। अब निष्कर्ष आपको बोल रहा है कि कुछ, कुछ बतख गाय हैं और कुछ गाय बतख हैं। देखिए एक कथन निष्कर्ष में क्या करना है, इसमें ध्यान से पहले निष्कर्ष को देखेंगे, कथन को देख लेंगे, फिर उसी प्रकार से हमको निष्कर्ष को देखना है, ठीक। देखिए कथन और निष्कर्ष आपको प्रश्न कहीं भी किसी भी एग्जाम में दिखेगा तो आपको कुछ करना नहीं है, क्या करना है, थोड़ा सा इसमें दिमाग लगाना है। पहले क्या करेंगे, कथन के आधार पर डायग्राम बना लेते हैं, ठीक, उसी प्रकार से निष्कर्ष के आधार पर हम सोल्व करेंगे। तो देखिए कथन हमको बोल रहा है कि कुछ बतख जो है ना वो पंछी हैं, कुछ बतख, तो मान लीजिए यहाँ पर क्या रखते हैं, बतख को रख देते हैं, ये बतख हो गया, ठीक, ये बतख हो गया। कुछ बतख क्या है, पंछी हैं, तो मान लीजिए कुछ बतख को यहाँ पर हम क्या करते हैं, पंछी में रख देते हैं, ये पंछी हो गया, यहाँ पर पंछी हो गया। कुछ बतख क्या है, पंछी है, ये आपको कथन बोल रहा था। फिर बोल रहा है कि कुछ पंछी गाय हैं, कुछ जो पंछी है ना वो गाय भी हैं, तो मान लीजिए ये कुछ पंछी को क्या रखते हैं, गाय में रख देते हैं, ये गाय हो गया। ये तो आपको डायग्राम बना दिया हम कथन के आधार पर, ठीक। अब निष्कर्ष के आधार पर हम प्रश्न को सोल्व करेंगे, ठीक। देखिए अब जब निष्कर्ष के आधार पर हम सोल्व करेंगे यहाँ पर क्या दिए दूसरा यानी पहला में दिया निष्कर्ष में कि कुछ बतख गाय हैं, बोल रहा है कि कुछ जो बतख है ना गाय है, बतख और गाय से देखिए कहीं संबंधित दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, यानी कहीं संबंधित दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, गाय और बतख में संबंधित कहीं नहीं है, यानी इसका मतलब कि ये गलत बोल रहा है। क्या बोल रहा है, ये गलत बोल रहा है। यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये आपको गलत बोल रहा है, ठीक। देखिए ये आपको गलत बोल रहा है, ये आपको गलत बोल रहा है कि कुछ जो बतख है वो गाय है, ये गाय या बतख से कहीं आपको संबंधित नहीं दिख रहा है। दूसरा देखिए, दूसरा बोल रहा है कि कुछ गाय बतख हैं, कुछ गाय बतख हैं, लेकिन कुछ गाय भी बतख हैं नहीं है। दूसरा ये भी नहीं है, ये भी आपको गलत बोल रहा है, इसमें संबंधित कहीं आपको नहीं दिख रहा है, इसमें भी संबंधित नहीं दिख रहा है, यानी ये भी आपको इधर से नहीं हो पाएगा और ये आपको गाय बतख भी नहीं है, यानी दोनों से संबंधित कहीं नहीं दिख रहा है। यानी इसका मतलब कि क्या बोल रहा है, यानी इसका मतलब कि बोल रहा है कि दोनों आपको गलत है, दोनों क्या बोल रहा है, गलत बोल रहा है। और तो देखिए नौ तो वन और नौ ही टू पालन करता है, यानी ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों पांच नंबर प्रश्न है, यहाँ पर देखिए दिनेश राकेश का भाई है, ठीक, रेणु अजीत का बहन है, तो राकेश रेणु का बेटा है, तो दिनेश रेणु का क्या है। देखिए यहाँ पर एक ब्लड यानी रक्त संबंधित प्रश्न है या ब्लड रिलेशन से संबंधित प्रश्न है। देखिए यहाँ पर जो बोला है उसी प्रकार से हम इसको सोल्व करेंगे। यहाँ पर क्या बोल रखा है, देखिए यहाँ पर दे रखा है कि दिनेश जो है ना राकेश का भाई है, दिनेश जो है वो राकेश का भाई है, यहाँ पर राकेश रख लेते हैं, राकेश हो गया, ठीक, राकेश यहाँ पर एस हो जाएगा ना, राकेश हो गया, ठीक। राकेश जो है ना वो दिनेश का भाई है, तो यहाँ पर दिनेश रख लेंगे, ठीक, ये दिनेश हो गया। दिनेश का क्या है, भाई है, तो राकेश जो है ना राकेश वो दिनेश का भाई है, तो यहाँ पर भाई रख लेंगे, ये ये भाई हो गया, ठीक, डायग्राम पर बनाते हैं, भाई हो गया। फिर उसी प्रकार से आगे देखिए रेणु जो है ना अजीत का बहन है, तो रेणु यहाँ पर रख लेते हैं, ठीक, रेणु जो है वो अजीत का बहन है, ये अजीत रख लेंगे, क्या हो जाएगा अजीत। अजीत का कौन है, बहन है, अजीत का बहन कौन है, रेणु है, तो रेणु अजीत का बहन है, ये बहन हो गया, यहाँ तक समझ गए। उसके बाद में आगे देखिए राकेश रेणु का बेटा है, राकेश जो है ना राकेश वो रेणु का बेटा है, तो रेणु का बेटा कौन है, राकेश है, यहाँ से राकेश है, तो रेणु का राकेश क्या है, बेटा है, यानी ये पुत्र हो जाएगा, क्या हो जाएगा, पुत्र हो जाएगा। राकेश जो है ना राकेश वो रेणु का बेटा है, यहाँ बोल रहा है कि राकेश रेणु का बेटा है। फिर आगे देखिए दिनेश जो है ना रेणु का क्या संबंध है, रेणु और दिनेश में बताना है कि क्या संबंधित है। देखिए रेणु का बेटा कौन हो गया, राकेश हो गया, राकेश का भाई कौन है, रेणु है, तो आप नहीं सॉरी दिनेश है, रेनू का बेटा कौन हो गया, रेनू का बेटा आपको राकेश हो गया, राकेश का भाई कौन है, दिनेश है। तो दिनेश और राकेश दोनों भाई हो गए। तो जब राकेश रेनू का बेटा हो जाएगा तो ये भी आपको राकेश दिनेश भी आपको क्या हो जाएगा, बेटा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पुत्र हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पुत्र हो जाएगा, क्योंकि रेनू का बेटा कौन है, राकेश, तो राकेश का भाई कौन है, दिनेश, तो दिनेश भी आपको क्या हो जाएगा, पुत्र यानी बेटा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पुत्र हो जाएगा। तो रेनू और दिनेश में क्या समझते हैं, पुत्र का, यानी यहाँ पर कितना होगा, पुत्र हो जाएगा, यानी पुत्र हो जाएगा। तो पुत्र यानी पुत्र हो गया। तो पुत्र देखेंगे कि किस ऑप्शन में दिया हुआ है, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर पुत्र या बेटा दिया है, ठीक। तो क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बेटा हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों छह नंबर प्रश्न है, यहाँ पर देखिए यदि माइनस एवं भागा चिन्हों का स्थान आपस में बदल दिए जाए तो निम्न का मान क्या होगा। देखिए यहाँ पर क्या दिए, माइनस दिया है और भागा दिया है, इस चिन्ह को आपस में अगर इस समीकरण में हम बदल देंगे तो समीकरण को सही हो जाएगा, ठीक। ये कौन सा आपको चिन्ह बदलने पर हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर क्या दे रहा, यहाँ पर दे रखा है कि इसको आपको माइनस के जगह पर भागा रखना है, भागा के जगह पर क्या रखना है, माइनस रखना है, ठीक। माइनस के जगह पर भागा, भागा के जगह पर माइनस रखना है। इस चिन्ह को आपस में बदल देंगे तो हमको समीकरण यानी बराबर कितना हो जाना चाहिए, ठीक, बराबर हमको देखिए निम्न बदल दिया जाए तो निम्न का मान क्या होगा, ठीक, तो बराबर हो जाएगा। देखिए माइनस समीकरण, देखिए समीकरण को ध्यान से देखेंगे, समीकरण में क्या दिए माइनस, माइनस की जगह पर क्या रखना है, भागा रखना है, और भागा के जगह पर क्या रखना है, माइनस रखना है, क्योंकि यहाँ बोल रहा है यहाँ पर माइनस हो जाएगा और यहाँ पर भागा हो जाएगा। भागा और माइनस को चिन्ह को बदल देते हैं, ठीक। चिन्ह को बदलने के बाद में कितना हो जाएगा, यहाँ पर अड़तीस हो गया, ठीक, अड़तीस भागा कितना हो गया, दो हो गया, फिर प्लस कितना हो गया, एक हो गया, फिर गुने छः हो गया, फिर माइनस कितना हो गया, छः हो गया। अब हमको क्या करना है, भाग कर देना है। देखिए उन्नीस दूनी के अड़तीस हो गया, उन्नीस हो गया, और छः में छः घटी जीरो, चाहे गुना कर लेते हैं। देखिए अगर यहाँ पर हम गुना करेंगे यहाँ से, देखिए तो उन्नीस हो गया, उन्नीस हो गया, ठीक, उन्नीस, उन्नीस प्लस वन गुने छः गुने यहाँ पर माइनस दिया ना, माइनस छः हो जाएगा, ठीक, माइनस छः, तो ये उन्नीस का उन्नीस हो गया, ठीक। अगर छः में एक से गुना करेंगे तो छः में जब एक से गुना करेंगे तो छः हो जाएगा, छः में छः घटा लेंगे तो कितना बचेगा, जीरो, ई प्लस में कितना बचेगा, उन्नीस बचेगा, यानी कितना हो गया उन्नीस, कितना हो गया यहाँ पर उन्नीस आ गया। तो आपसे पूछा क्या है कि चिन्हों को स्थान को आपस में बदलने पर समीकरण का मान क्या होगा, तो उन्नीस हो जाएगा। कितना आ गया उन्नीस, तो उन्नीस देखेंगे कि किस ऑप्शन में दिया हुआ है, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं।
दोस्तों सात नंबर प्रश्न है, यहाँ पर देखिए निम्नलिखित श्रृंखला में यानी प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। देखिए यहाँ पर नीचे एक श्रृंखला दिया है, इस श्रृंखला में पूछ रहे हैं ना कि इस प्रश्नवाचक चिन्ह पर कौन सा संख्या जो है ना कि इस चार ऑप्शन में से भरा जाएगा। तो देखिए क्या करेंगे, इसमें इसमें ध्यान से श्रृंखला को देखेंगे। जब श्रृंखला को देखेंगे तो चार से क्या हो रहा है, पाँच हो रहा है, पाँच लेकर हो रहा है आठ हो रहा है, आठ लेकर हो रहा है दस हो रहा है, दस लेकर हो रहा है बारह हो रहा है, बारह से पंद्रह, पंद्रह से बीस, सोलह, सोलह से बीस और बीस ले यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह है अब और यहाँ पर पच्चीस दिया है। देखिए अगर इसको हम ध्यान से देखेंगे तो चार एक पाँच, एक बढ़ रहा है, अगर बढ़ रहा है तो एक बढ़ रहा है, और इसी प्रकार से पाँच तीन आठ, यहाँ पर तीन बढ़ रहा है, अब पाँच आठ दो दस यानी दो बढ़ रहा है, दस दो बारह फिर दो बढ़ रहा है, यानी देखिए ये आपको अच्छे तरीका से नहीं जा पा रहा है, ठीक, एक जा रहा है, तीन जा रहा है, दो दो जा रहा है, फिर आपको यहाँ पर कितना हो जाएगा, तीन जा रहा है, फिर आपको पंद्रह एक सोलह एक जा रहा है, फिर आपको तो ये देखिए इस प्रकार से नहीं जा पा रहा है, ठीक। देखिए इस प्रकार से आपको सोल्व नहीं होगा। देखिए हम क्या करेंगे, सबसे आसान भाषा यानी आसान तरीका से हम बताते हैं। इसमें क्या करेंगे, एक छोड़ देते हैं। देखिए इसमें क्या करेंगे, एक छोड़ देते हैं। जब एक छोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए चार, चार से क्या हो रहा है, चार से क्या हो रहा है, आठ हो रहा है, ठीक, आठ ले क्या हो रहा है, बारह हो रहा है, आठ से बारह हो रहा है, बारह से क्या हो रहा है, सोलह हो रहा है, सोलह से क्या हो रहा है, यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह पर आ गया है, ठीक। उसी प्रकार से यहाँ पर देखिए नीचे पाँच लेकर हो रहा है, दस हो रहा है, दस लेकर हो रहा है, पंद्रह हो रहा है, पंद्रह से क्या हो रहा है, बीस हो रहा है, बीस लेकर हो रहा है, पच्चीस हो रहा है। तो देखिए चार से आठ हो रहा है तो इसमें क्या कर रहा है, चार जोड़ दे रहा है, क्या कर रहा है, चार जोड़ रहा है, ठीक। उसी प्रकार से आठ लेकर है बारह रहता है, आठ चार बारह, यानी इसमें चार जोड़ रहा है। फिर बारह से सोलह हो रहा है तो इसमें क्या कर रहा है, चार जोड़ दे रहा है, और सोलह से कितना हो जाएगा, चार जोड़ देंगे तो सोलह से कितना हो जाएगा, सोलह में जब हम चार जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर बीस हो जाएगा, कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, तो इसमें बीस हो गया, ठीक, बीस आ गया। अब नीचे देखिए पाँच लेके हो रहा है, पाँच ले दस हो रहा है, तो पाँच में पाँच जोड़ देते हैं, दस हो गया, दस लेके हो रहा है, पंद्रह हो रहा है, तो पंद्रह में आपको यानी दस में पाँच जोड़ेंगे पंद्रह हो गया, पंद्रह से क्या हो रहा है, बीस हो रहा है, तो इसमें आपको पाँच जोड़ रहा है, और बीस लेकर आ रहा है पाँच, यानी पाँच आपको जोड़ देंगे तो पच्चीस आ गया। तो आपसे पूछा है कि कौन सा प्रश्नवाचक चिन्ह पर आ गया, तो प्रश्नवाचक चिन्ह पर देखिए बीस आ गया, कितना आ गया, बीस आ गया, क्योंकि सोलह में जब चार जोड़ दिए थे तो बीस आ गया, कितना आ गया, बीस, तो प्रश्नवाचक चिन्ह पर कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। तो बीस देखेंगे कि किस ऑप्शन में दिया है, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक जय हिंद दोस्तों।